Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा डिजाइन लाई हूँ, जिसको देखिए मैंने border पर डाला हुआ है और ये button patti पर डाला हुआ है और बनाने में बहुत ही आसान है। और इस तरह की sweater अगर आप बनाओगे तो वो एकदम रेडीमेड लुक देगी। आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट पर बना सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। अगर आपको डिजाइनर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, इससे आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और देखिए इस डिजाइन की एक और खास बात है, अगर आप इसकी button patti बनाओगे तो आपको बटन होल बनाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें देखिए ऑलरेडी जाली ये पड़ती है। तो चलिए सीधा बढ़ते हैं ट्यूटोरियल पे। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपने थ्री के मल्टीपल में फंदे रखने हैं और प्लस कर लेना है फोर। चार मैंने एक्स्ट्रा एज स्टिच यहाँ पर रखे हैं और तीन तीन के मल्टीपल में ये डिजाइन हमारा पड़ता है। तो चलिए अब हम इसको पहली रो से बनाना।
अब देखिए यहाँ स्टार्ट करते हैं।
पर देखिए अगर आप button patti इस तरह से बनाना चाहते हो तो button patti के लिए आपको लेने हैं फोर्टीन स्टिचेस। चौदह फंदे मैंने यहाँ पर button patti के लिए रखे हैं। तो इसके ऊपर ही मैं आपको ये वाला डिजाइन देखिए बताऊंगी, ये पूरा जो मैंने बनाया हुआ है। तो देखिए पहली रो सीधी तरफ से, रो वन राइट साइड से क्या करेंगे, दो फंदे सीधे बनाए। ये जो मैंने एज स्टिच रखे हैं वो हम पहला फंदा ऐसे उतारा और अगले आगे वाला फंदा सीधा बनाया। अब देखिए धागे को हम आगे लाएंगे और पहली रो सीधी तरफ से अगर आप border यहाँ पर डाल रहे हो देखिए तो वो हम पूरी उल्टी ही बनाएंगे। इस तरह से पूरी उल्टी आपने ये बनानी है, ये वाली रो। अब आ जाइए रो टू में रॉन्ग साइड से, तो रो टू रॉन्ग साइड से देखिए ये वाली वो हम पूरी उल्टी बनाएंगे। पहली रो भी और दूसरी रो भी हम पूरी उल्टी बनाएंगे। राइट साइड से भी उल्टी तो रॉन्ग साइड से भी उल्टी बनाएंगे। अब आ जाइए रो थ्री में राइट साइड से तीसरी रो है हमारी ये सीधी तरफ से। तो देखिए इसमें क्या करेंगे, दो फंदे पहले सीधे बनाएंगे, फिर देखिए ये हम हर बार ये सीधे ही बनाएंगे क्योंकि हमने एज स्टिचे रखे हैं। और देखिए अब क्या करेंगे हम, अब धागे को हम आगे लाएंगे और फिर देखिए तीन फंदे हम यहाँ पर तीन का एक फंदा बनाएंगे और ये हम उल्टे बनाएंगे। इस तरह से तीन का हमने एक फंदा बना लिया। फिर आपने इसको छोड़ना नहीं है, इसके वापस से हमने तीन फंदे बनाने हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, धागे को घुमाएंगे और इसको वापस से उल्टा बनाएंगे इस तरह से।
अब देखिए इस तरह से, और इनको हम नीडल से उतार अब देखिए यही हमने बार बार रिपीट करना है। फिर से देख लीजिए एक बार, तीन फंदों को एक साथ इकट्ठा बनाएंगे, उल्टा तीन का एक फंदा हम पहले बनाएंगे इस तरह से, फिर इनको छोड़ना नहीं है, धागे को घुमाएंगे और इन तीन फंदों को एक बार फिर से उल्टा बनाएंगे इस तरह से, और फिर इनको सिलाई से उतार देंगे। और देखिए यही हमने पूरी रो में रिपीट करते जाना है इस तरह से। तीन फंदों को एक साथ बनाया, फिर इनको धागे को घुमा के फिर से इनको एक बार उल्टा बनाना है। और यही देखिए हमने बार बार रिपीट करना है पूरी रो में। नीचे जब हम border डालेंगे तो पूरी रो में हमने यही रिपीट करना है। लास्ट में दो फंदे देखिए हमने एज स्टिच शुरू में भी दो हैं तो लास्ट में भी दो हैं, ये हम हर बार सीधे ही डालेंगे सीधी तरफ से। और इस तरह से देखिए एक बार फिर से यहाँ पर हम इनको इकट्ठा बनाएंगे, तीन का तीन फंदे वापस से बना लिए। फिर देखिए अब हम ये वाला डिजाइन आगे डालेंगे। तो ये वाला डिजाइन मैंने कैसे डाला हुआ है, देखिए यहाँ तक हमारी button patti हो गई, ये button patti के फंदे हो गए। अब इसके बाद देखिए जो आगे वाला डिजाइन है उसको हम दो फंदे सीधे डाले हैं और धागा आगे लाकर एक फंदा उल्टा, धागा पीछे दो फंदे सीधे, धागा आगे एक फंदा उल्टा। इसी तरह से आपने ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। दो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा, इस तरह से मैंने डाला है। और लास्ट में देखिए दो फंदे ये हर बार हमारे सीधे ही पड़ेंगे।
आ जाइए रो फोर में रॉन्ग साइड से चौथी रो है हमारी ये उल्टी तरफ से। आप इस डिज़ाइन को रिवर्सेबल में भी यूज़ कर सकते हो, दोनों तरफ से बहुत ही प्यारा ये लगता है।
तो देखिए ये वाला डिजाइन कैसे डालेंगे, पहले हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे जो पिछली रो में हमने सीधे बनाए थे, फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा, जो पिछली रो में हमने उल्टा बनाया था सीधी तरफ से उसको हम रॉन्ग साइड से सीधा बनाएंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। और देखिए इसी तरह से हमने ये कंप्लीट करना है button patti तक, जहां तक, जहां से हमारी button patti स्टार्ट होती है वहां तक हमने दो फंदे उल्टे और एक सीधा इसी तरह से ही बनाना है। और देखिए ये जो button patti के फंदे हैं, जो चौदह फंदे हमने button patti के लिए रखे हैं वो हमने सारे उल्टे बनाने हैं। मतलब ये वाला जो border हम बनाएंगे उसमें फोर्थ रो में हम उल्टे ही बनाएंगे ये सारे फंदे। अब देखिए यही चार रो आपने बार बार रिपीट करनी है। रो वन से लेके रो फोर तक आपने कंटिन्यू करना है। अगर पहले आप border बना लीजिए, उसके बाद आपने देखिए border के बाद button patti के लिए चौदह फंदे छोड़ने हैं और बीच में हमारा डिजाइन ये वाला आपने डालना है और ये वाला border और button patti का सेम रहेगा। तो अब आपने रो वन से लेके रो फोर तक कंटिन्यू करना है, जितना भी आप डिजाइन डालना चाहते हो। आप बना करके जरूर देखिएगा इस डिजाइन को। किसी पर भी अगर आप Full cardigan में भी बनाना चाहते हो, फुल में भी बना सकते हो, और आप चाहे तो इसको ये ऐसे border और button patti पर भी बना सकते हो। बहुत ही प्रीटी बनता है और यूनिक सा ये पैटर्न है। तो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आई होप आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं आया हो तो प्लीज कमेंट कर सकते हो मुझे, मैं आपके जवाब देने की कोशिश करूंगी। तो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay tuned for more videos.